हेलो एवरीवन, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. APO means additional private secretary, जिसको कि अपर निजी सचिव भी कहते हैं, और आपको पता होगा इसका जो नोटिफिकेशन है कुछ टाइम पहले रिलीज हुआ था। सो, अभी एपीओ पोस्ट के लिए एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। एंड ये जो वैकेंसी आई हुई थी इसकी जो लास्ट डेट थी वो एक्सटेंड कर दी गई है। अगर आपने अभी अप्लाई नहीं किया था, अभी तक आप अप्लाई नहीं कर सके थे, ग्रेजुएशन बेस पर ये जॉब है, ग्रेजुएशन लेवल की ये भर्ती है, काफ़ी अच्छी है क्योंकि इसमें आपको सैलरी भी काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। सैंतालीस हज़ार आई थिंक लगभग पचास हज़ार के आसपास आपको सैलरी यहाँ पर अपर निजी सचिव की रहेगी। ओके, तो इसका जो नोटिस है वो मैं आपको बताऊंगी। इसका जो लास्ट डेट एक्सटेंड का जो नोटिस है, इसकी दो बार जो लास्ट डेट है वो एक्सटेंड हो चुकी है, अभी फिर से एक्सटेंड हो गई है एंड दो नवंबर तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं ग्रेजुएशन के बेस पर। ठीक है, और क्या रिक्वायरमेंट है मैं आगे आपको बताऊंगी। पहले इसका नोटिस आपको क्लियर कर देती हूँ कि इसकी जो लास्ट डेट है वो दो नवंबर हो गई है, जो latest update आया है। चलिए देख लेते हैं। सो, ये रहा वो नोटिस और यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो नोटिस दिया गया है इसमें लास्ट डेट आप देखेंगे अपर निजी सचिव परीक्षा 2023 सीधी भर्ती, और इसका जो पहले जो डेट थी अगर हम देखें तो विज्ञापन में अंकित जो नोटिफिकेशन रिलीज हुआ था उसमें जो ऑनलाइन अप्लाई करने की लास्ट डेट थी वो 19 अक्टूबर से बढ़ा करके 26 अक्टूबर की गई थी पहले। जैसे मैंने बोला अभी टू टाइम्स यहाँ पर दो बार लास्ट डेट एक्सटेंड कर दी गई है, तो काफी अच्छा मौका है। जो कैंडिडेट उस टाइम अप्लाई नहीं कर सकेंगे कर सके थे वो अभी अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद इन्होंने अब लास्ट डेट बढ़ा करके 2 नवंबर कर दी है। 2 नवंबर 2023 तक आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई, आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना है, अदर किसी मोड से अप्लाई नहीं करना है। सीधी भर्ती आप एडवर्टाइजमेंट नंबर देख सकते हैं। 26 सितंबर 2023 के अभ्यर्थियों से अपेक्षित है कि ऑनलाइन आवेदन में किए जाने वाले दावों के समर्थन में समस्त शैक्षणिक वांछित अभिलेखों में जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपके रहेंगे, हार्ड कॉपी जमा किए जाने की अंतिम तिथि 9 नवंबर 2023 शाम 5 बजे होगी। ठीक है, जो कि स्पीड पोस्ट या पंजीकृत डाक के थ्रू आपको या स्वयं कार्यालय में जाकर के जमा कर सकते हैं। अब ये जो वैकेंसी आई हुई थी, अब मैंने वीडियो भी अपलोड किया था, ये उत्तर प्रदेश स्टेट से वैकेंसी थी, uppsc से। ठीक है, uppsc से नोटिफिकेशन रिलीज हुआ था। तो इसमें हम देखेंगे एज क्राइटेरिया। अगर एज क्राइटेरिया की बात करें तो इसमें आपकी जो एज लिमिट रखी गई है वो 21 से 40 साल रखी गई है। ये जो एज क्राइटेरिया है ये जनरल कैंडिडेट के लिए है, रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट को इसमें रिलैक्सेशन मिल जाएगा। ओके, टोटल जो पोस्ट थी aps की, टोटल जो वैकेंसी थी वो है यहाँ पर 328, 28 टोटल पोस्ट है। एंड इसमें ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ग्रेजुएशन के बेस पर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपकी साथ में टाइपिंग भी मांगी गई है, ठीक है। टाइपिंग के साथ में शॉर्ट हैंड भी मांगा गया है, स्पीड चेक की जाएगी तो शॉर्ट हैंड एंड टाइपिंग ये भी यहाँ पर रिक्वायरमेंट रखी गई है। इसके बाद अगर हम सैलरी की बात करें तो सैलरी मैंने आपको बताई है, सैलरी इसमें आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। 47,600 से स्टार्टिंग सैलरी आपकी यहाँ पर रहेगी, तो सैलरी काफ़ी अच्छी है। अगर आप एलिजिबिलिटी रखते हो तो अप्लाई कीजिएगा। Uttar Pradesh public service commission की वेबसाइट पर जाकर के आप इसका अपडेट अपडेट जो नोटिस है वो भी देख सकते हैं, डिटेल नोटिफिकेशन भी देख सकते हैं। वैसे इस पर मैंने video अपलोड किया था, लिंक आई बटन पर दे दूंगी, उसको भी आप विजिट कर सकते हैं। I hope आपको ये video अच्छा लगा हो, हेल्पफुल रहा हो तो video को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.